आधर्ती गोरा गोरारी आधर्ती मीठा गोरारी इधर्ती रो रुत्बो उचो अधर्ती में आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ आज से पहले हमने जो पिछला वीडियो था उसमें हमने पढ़ा था मेवार का तियास का भाग एक जिसमें मेवार राज्य की स्थापना और मेवार राज्य के चरम सीमा तक पहुंचाने वाले शाषक बपरावल का उलेख था और अब इस राज़स्तान के तियास मेवार के तियास के दूसरे भाग में हम बपरावल से आगे वाले शाषक कानी के वारे पढ़ें गे ये हमने पिछली वीडियो में सुना था पढ़ा था कि कि किस प्रकार से गोहिला दित्य ने या गुहा दित्य ने मेवाड में गोहिल वंच की स्थापना की और फिर उसके बाद बपारावल ने उस मेवाड राज्य में नागदा को जीत कर और उसके बाद चितोर विड़ को जीत कर नागदा को अपनी राजधानी बनाया और फिर मेवार में गोहिल वंच के समराज्जी का लगातार विस्तार किया बापा रावल की मृत्यों के साथ बापा रावल ने ऐसा मानते हैं कि बाद में समाधी ले दी और नागदा में उनकी समाधी जो है वो इस्तित है तो बप्पा रावल की मृत्यों के बाद में मेवार में फिर एक परिवर्तन आया और वो परिवर्तन ये था कि फिर से मेवार में राजपूतों और भीलों के बीच में शत्रुता प्रारम हुई नहीं पहले पढ़ा था गई बबपार आवल से पूर्व भी भीलों और राचपूतों में दोबारा शतुरता शोरू हुई दि जिसके बीचे कारण जो था वो बपारावल की पता का दुर्वेवार था और वैसा ही कुछ कारण बपारावल की मृत्यों के बाद मेवार में फिर से हुआ बपारावल की मृत्यों के बाद मेवार के अगले शाशक बने महिंद्र तो बपारावल के पुतर थे मह हिंदर महेंदर मेवार के साशक बने भुहिलवंश के बपारावल के बाद अगले साशक थे लेकिन महेंदर के समय परिवर्दन जो आया वो ये था कि फिर से भीलों और आजपुतों को बीच में शतुर्दा का भाव उत्पन हुआ उसके बीचे रीजन महिंदर का दुर्वेवार था और यहां पर भीलों ने फिर से इस शाशक की हत्या कर दी यानि यह जो शाशक थे महिंदर इनकी हत्या मेवार के भीलों द्वारा कर दी गई थी दुबारा से भीलों ने मेवाड की राजदानी नागदा पर अधिकार कर लिया तो अब यहाँ पर जो परिवर्तन था वो यह था कि महेंदर की बुलों दुबारा हत्या हुई और उसके बाद फिर भीलों ने नागदा पर अधिकार कर लिया यानि कि मेवार के गोहिल शाशकों के हाथ से उनकी जो राजदानी थी वो निकल गई अब ये जो हुआ इसके बाद में फिर महिंदर के बाद में अगला जो उनका पुत्र था वो था नाग यानि बपारावल के बाद शाशक बने महिंद्र महिंद्र की भीलों अक्तिया कर दी और आजदाई नागदा पर अधिकार कर लिया फिर इसके बाद नाग अगले शाशक बने नाग ने भीलों से नागदा को दोबारा चुड़ाने कोशिश करी और इन्होंने नागदा पर पुने अधिकार कर लिया तो गोहिल वंच का नागदा पर पुने अधिकार हुआ और नागदा जो है वो गोहिल वंच की पुने राजदानी बनी नाग के बाद से फिर से मेवार के इस इतिहास में अंदकार का युग शुरू होता अंदकार के युक से अर्थ ये है कि इस समय मेवाड़म कोई ऐसा बड़ा साशक नहीं था जो कि लगातार सामरज्य का विस्तार कर पाता या फिर मेवाड़ को संगरित कर पाता या फिर मेवाड़म जो संगर्ष खीस्तिती थी उन सब को शांद कर पाता इनके बाद में अगले शाशक बना वो थे शिलादित्या तो नाग के बाद अगले शाशक बने शिलादित्या शिलादित्या नाग के बाद में नागने नागदा को दुबार जीत लिया था लेकिन शिलादित्या ने इसके बाद फिर उन मेवार के खोड़ हुए प्रदेशों को फिर से जीतना शुरू किया तो शिलादित्या ने मेवार विजय का पुने अभियान शुरू किया तो शिलादित्या ने नागदा को दो जीत लिया था यानि शिरादित्ते ने मेवार में तांबे के सिक्ष्ष प्रारम किये इसके पहले मेवार में सुर्ण सिक्के प्रारंब हो चुके थे मेवार में सुर्ण सिक्के प्रारंब करने का ये कारे किया था बाप परावल ने यानि मेवार में सबसे पहले सुर्ण सिक्के प्रारंब किये थे किस ने बपरावल ने और मेवार में सबसे पहले तामे किस के प्रावल किते शिला दिते रहे फिर इसके बाद अगले शाशक है महेंद्र सेकंड महेंद्र सेकंड का एक और दूसरा नाम है काल भोज यह हम पहले पढ़ चुक है कि काल भोज बपरावल का भी वास्तिक नाम था तो बपरावल का एक नाम काल भोज भी था उसी तरह से यहां पर यह जो महेंद्र सेकंड है उसका भी दूसरा नाम कालबोज था इसके बाद कालबोज के बाद लगबग 9-10 लगातार शाशक हुए तो मेवार का इतियास लगातार आगे बढ़ रहा था लेकिन कोई बहुत प्रमुख शाशक नहीं थे यानि मेवार का समरज बहुत बढ़ा नहीं था मेवार के साथ में कोई बहुत ज़्यादा संगर्श भी किसी के नहीं हुए तो इसी कड़ी में आगे शाशक बने अलट अलट के समय मेवार में कुछ उपलब्दियां प्राप्त की अलट का दूसरा एक नाम और मिलता है वो है आलू रावल यानि एक तो इनका नाम अलट है दूसरा नाम में साशक का है आलू रावल तो अलट या आलू रावल का साशन मेवार में प्रारम हुआ इस में ऐसा मना जाता है कि अलट ने एक हून राजकुमारी हरिया देवी के साथ विवा किया था अब जानने वाली बात इसमें है कि हून गौन थे हून एक चीनी जाती थी प्राचीन काल में आप भारत के त्यास में पढ़ो गए कि भारत पर कुछ विदेशी चीनी जाती हो ने आकरवन किया उनमें सबसे पहले आने वाले थे शक, शकों के बाद आये थे कुछान और कुछानों के बाद आये थे हून तो पहले शक आये, फिर कुछान आये, फिर हून आये ये जो तीनों जाती हैं ये चीन से भारत पर आकरवन करती है हूनों का भारत में आक्रमन सबसे पहले लगबग शात्वी शताबदी में गुप्तों के टाइम में हुआ था तो गुप्तकाल में सबसे पहले हूनों ने भारत पर आक्रमन करना शुरू किया और गुप्तकाल के अंत के साथ हूनों ने लगबग पूरे उत्तर भारत को जीत लिया था लेकिन हूनों ने बाद में भारती धर्मों का अपनाना शुरू कर दिया सबसे जादہ हूनों ने जिस धर्म का अपनाया वो था हिंदु धर्म का शेव संप्रदा है यानि हून जो थे वो शिवजी के उपासक थे तो इनी में से एक हून राजकुमारी हरिया देवी का विवा अलट के साथ हुआ साथियों जानने वाली बात ये है कि राजस्तान का पहला अंतराष्ट्रिय विवा अंतराष्टे विवा से मतलब क्या कि किसी भारतिये ने किसी अन्य देश की राजकुमारी या राजकुमार के साथ विवा किया तो राजस्तान का पहला अंतराष्टे विवा मेवार के शाशक अल्ट या अलूरावल का हून राजकुमारी क्यों क्यों कि हून मुल रूप से चीन के रहने वाले थे तो हून राजकुमारी हरिया देवी के साथ विवा किया था भारत का पहला अंतराष्टी विवा अगर आपसे ये question पूछा जाए कि भारत का पहला अंतराष्टी विवा कौन सा है तो ये हमने सबने देखा होगा और सुना होगा कि पातली पुत्र में मौर्य वंश की स्थापना करने वाले थे चंदरगुप्त मौर्य तो मौर्य वंश के साशक चंदरगुप्त मौर्य इन चंदरगुप्त मौर्य के समय 305 इस्वा पूरू भारत पर यूनानी शाषक सेल्यूकस ने आक्रमन किया था और सेल्यूकस की पुत्री का नाम था हेलन जो एक यूनानी राजकुमारी थी तो मौरे शाषक चंदरकुप्त मौरे ने यूनानी शाषक हेलन के साथ विवा किया था यह है भारत का पहला अंतराष्टे विवा है तो यहाँ पर दो बात हैं भारत का पहला अंतराष्टे विवा चंदरकुप्त मौर है और यूनानी राजकुमारी हैलन का विवा हैलन कौन ये यूनानी अक्रवनकारी सेल्यूकस की पुतरी थी और राजस्तान का पहला अंतराश्चे विवा ये अल्लट या आलूरावल जो मेवार के साथ थे के साथ हून राजकुमारी हरिया देवी का विवा ये हुआ अल्लट के समय के दूसरी बड़ी इंट नाग्दा लेकिन अब याँ से नई राजदानी बनी आहड याणि मेवार की पैली राजदानी थी नाग्दा नागधा राजदानी किसने बनाई थी? बपारावल ने और मेवाड की दूसरी राजदानी बनी आहड आहड राजदानी के संस्तापक कौन थे? अलट या आलूरावल फिर इसके बाद अगली उपलब्दी ये कि अलट ने मेवाड में पहली बार नौकर शाही का विकास किया अब साथियों यहाँ पर एक प्ष़शन है कि नौकर शाही क्या होती है? Englishman School of Bureau Creshing Bureau Creshing का अर्थ है कि ऐसे कोई समूँ, ऐसा कोई ग्रुप जिसका की कारे ये हो कि वो शाषन या शाषकों द्वारा तैक की जाने वाली नीतियों को लागू करें जैसे आप I.S.R.S. जानते हो, आप पटवारी की तियारी कर रहे हो, आप पुलिस की तियारी कर रहे हो या आप किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहे हो ये सारे के सारे जो आप त्यारी कर रहे हो वो सब नौकरशाही है तो नौकरशाही करती होता है कि ऐसा कोई समू या वर्ग है जो कि सभी शाशकों या नीती निर्माताओं की नीतियों को लागू करने कारे करता है तो इस गुरूप का कारे केवल यही है और इसके बदले में उसको सरकार से नियमित वेतन मिलता है तो यह सरकार के नियमित करमचारी होता है जो सरकार की नीतियों को लगरने कारे करता है और इसके साथी सरकार से वो इस कारे के बदले में नियमित वेतन प्राप्त करते हैं तो राजस्तान में पहली बार नौकर शाई का विकास करने वाल जो जो साशक हैं वो हैं मेवार के साशक है, अल्लट ये आलूरावल अगली उप्लब्दी अलट की ये है कि इन्हों ने आहड में ही वरहा मंदिर का निर्मान करवाय था साथियों ये हम जानते हैं कि वरहा यानि वरहा विश्नु के दस अवतारों में से एक है तो इसकारती हुआ कि वरहा मंदिर यानि विश्णू के वरहा मंदिर का वरहा अवतार का मंदिर है तो अलट ने मेवार के आहर में जोनों नई राजदानी बनाये थी वहाँ पर एक वरहा मंदिर का निर्मान और करवा है तो यह उपलब्दिया हैं अलट की अल्लट के बाद में अगले मेत्वपूर्ण साशक हैं शक्ति कुमार शक्ति कुमार का जो समय वो है 937 से लेकर के 993 तक अब शक्ति कुमार की लबदिया तो बहुत ज़्यादा नहीं हो लेकिन शक्ति कुमार का समय थोड़ा सा महत्वपूर्ण इसलिए होता है क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ जब मेवार की राजधानी और मेवार का प्रमुक दुर्ग चित्तोरगड मेवार के शाशकों के हाथ से निकल गया और इस बार मेवार को जितने वाले भील नहीं थे इस बार मेवार को जितने वाला था पड़ोसी राज्य मालवा मालवा ये वर्तमान में मद्यपृदेश का भाग है तो मालवा या मद्यपृदेश में उसमें जो वंच शाशन करता था उसका नाम था परमारवंच परमारवंच का उसमें शाशक था वाकपती मुझ तो ये मालवा के परमारवंच की राजधानी थी धार आज भी मद्य पुर्देश में जिला है धार तो धार के मूलनेवासी थे ये परमारवंच के लोग और परमारवंच के शाशक थे वाकपती मुंझ इन वाकपती मुंझ ने चित्तोर की राजदानी आहड और दूसरा ये सर्व परमुक के लिए चित्तोर गड़ इन दौनों को जीत लिया जैनि पहली बार ऐसा हुआ जब मेवार की दौनो राजदानी और प्रमुक राजदानी और प्रमुक की ए किला ये दौनों ही चित्तोर के गोहिल शाशकों के हाथ से निकल गए और इन पर अधिकार करने वाला कौन था? मालवा के परमारवंच का शाशक वाकपती मुंझ सातियों आपने एक राज़ा का नाम सुना होगा राजा भोज हिंदी में आपने सुना होगा पढ़ा होगा एक कहावत है कहां राजा भोज कहां गंगू तेली तो राजा भोज वही हैं ये राजा भोज मालवा के साशक थे, भारती इतियास में विजय और लेख, लेखनचेली या साहिट थे, इन दौनों में महारत हासिल करने वाले ये राजा भोज थे, ऐसा कहते हैं कि इनको सरस्वती का वरदान हासिल था, कि ये हर बात में कविता कर सकते थे, तो इसलिए रा राजा भोज ये जो है, ये वाकपती मुंज के भतीजे थे, वाकपती मुंज की मृत्यों के बाद राजा भोज ही मालवा के परमारवन्ज के राजा बने थे, तो राजा भोज ने भी चित्तोरगर पर साशन किया है, राजा भोज ने चित्तोर के किले में एक मंदिर बनव आने वाले थे ये मालवा के शाशक राजा भोज बाद में इस त्रभवन नरायन मंदिर का जिर्णोधार किया गया ये मंदिर जो है वो शिवजी का है इसका जिर्णोधार या इसकी रिपेरिंग जिसको हम बोलते हैं तो जिर्णोधार या रिपेरिंग करने हैं काम किया था इसका मेवाड के राणा मोकल ने जिनके बारे हम आगे पढ़ेंगे मेवाड के राणा मोकल ने इस मंदिर का नाम बदल के रखा समित धेशवर मंदिर वर्तमान में इस मंदिर को इसी नाम से जाना आता है तो राजा भोज ने चित्तोर गड़ के किले में तुरिभवन नराण का मंदिर बनवाया जो की शिवजी का मंदिर है और इस मंदिर का जिनोधार करने वाले थे राना मोकल और अभी वर्तमान में इसका नाम है समित देश्वर का मंदिर तो ये चित्तोरगड में मालवा के परमारवन्ष की उपलब्दियां थी राजा भोज ने चित्तोरगड के पासी एक तालाब बनवाया था जिसका नाम था भोज सर तो राजा भोज ने चत्तोरगड़ में दो निर्माण करवाएं एक तो है तरभवन नराण का मंदिर चत्तोरगड़ के लिए में ही है और दूसरा है भोजसर का तालाब ये भोजसर का तालाब इन्होंने नागदा के पास में करवाया था निर्माण पहला निर्माण त्रभवन नरायन का और दूसरा निर्माण है भूद्शर के तालाप का ये दो निर्माण के राजा भूजने मेवाड में इसके बाद मेवाड के साशकों ने पुने दिर्दी करके जैसे ही मालवा में परमारवन्श के शक्ती का रास होने लगा, वो लगा तर गिरने लगा मेवाड के साशकों ने पुने मेवाड को जीतना शुरू कर दिया इसी कड़ी में आगे एक साशक का नाम आता है विक्रम सिंग विक्रम सिंग ने मेवाड को दुबारा जीता अहड, नागदा और चित्तोरगर इन सभी भगों को दुबारा जीत लिया और मेवाड में फिर से गोईलों का साशन शुरू हुआ विक्रम सिंग के बाद अगले साशक बने रन सिंग रन सिंग का जो साशन काल है वो लगभग 1188 में शुरू होता रन सिंग से बाद में राना वंश की उदा हुई तो रन सिंग का जो साशन काल है उसमें कोई बहुत बड़ी उपलब्धी तो नहीं लेकिन उस उपलब्धी की जगह पर एक मेहत्वपूर्ण घटना घटती है वो यह कि रण सिंग के दो पुत्र थे सबसे पहले जो पुत्र थे बड़े उनका नाम था शेम सिंग और दूसरे पुत्र है छोटे इनका नाम था रहब साथियों ये बात हम जानते हैं कि हिंदू उत्रादिकार नियम के अनुसार ऐसा नियम मना हुआ है कि पिता की मृत्तियों के बड़े बेटे को उत्रादिकार में सबस्वड़ा हिस्सा मिलता था यहां भी ऐसा था कि यदि राजा की मृत्तिय होती है तो फिर उस भाग में यानि जो भी राज्य उसका होगा वो भाग या वो समराज्य जो है उसका उत्तरादिकारी राजा का बड़ा पुत्री होगा तो इसमें क्योंकि रण सिंग के बड़े पुत्र थे क्षेम सिंग तो क्षेम सिंग को ही शाषन मिलने वाला था यानि मेवार के शाशक बनने वाले थे ख्षेम सिंग और इसके अलावा जो दूसरे पुत्र हुआ करते थे उन पुत्रों को छोटी मोटी जागीरे दिया करते थे तो हुआ इसमें यही कि ख्षेम सिंग उत्राधिकारी बनने वाले थे यानि रण सिंग के बाद अगले शाशक बनने वाले थे कौन? ख्षेम सिंग और रहाब को कोई ना कोई जागीर मिलने वाली थी तो रहाब को जो जागीर मिली वो थी सोधा गाउंगी और ख्षेम सिंग बने शाशक तो शेम सिंग के बाद में जो भी शाशक बने शेम सिंग और उनके बाद में जो शाशक बने उन्होंने अपने नाम के साथ में रावल लगाना शुरू किया इसलिए हम इसको बोलते हैं रावल शाखा और रहाप के जो उत्रादिकारी थे इन्होंने रहाप के पिता का नाम है यहाँ पर रण सिंग तो रहाप के जो उत्रादिकारी थे उन्होंने अपने नाम के साथ लगाना शुरू किया राणा अब यहां पर ये एक fact आपके सामने आया कि मेवार में इस गोहिलवंज की दो शाकाई थी पहली शाका थी रावल शाका और दूसरी शाका थी रावल शाका तो पहली ये जो शाका है गोहिलवंज की वो तो है रावल शाका और दूसरी साका है गोहिलवंज की वो है राना शाका तो गोहिलवंज के क्षीम सिंग और उसके बाद जो भी शाशक बने उन्होंने नामके से पहले जो उपादी धारन की वो थी रावल और दूसरी तरफ राहप और उनके जो उतरादिकारी थे उन्होंने अपने नाम के साथ जो पादिधारन की वो थी राना तो चित्ताओर गड़ में ये दो शाखाएं बनी रावल शाखा और रावल शाखा की शुरुवात क्षेम सिंग से हुई और रावल शाखा के अंतिम शाशक थे रतन सिंग दूसरी तरफ राणा शाखा की शुरुवात करने वाले थे हमीर ससोदिया और हमीर ससोदिया से लेकर के 1956 तक चित्ताओर या मेवार का साशन पूरी तरह से राणा शाखा के अधिकार में रहा तो रावल शाखा शेम सिंग से लेकर रतन सिंग तक चलेगी और राना शाका जो है वो हमीर से लेकर के 1956 तक चलेगी यानि भारत की आजादी और उसके बाद फिर एक ही करण तक तो मिवार के तियास में हम जो पढ़ रहे हैं वो है गुहिलवंच यहां गुहिलवंच का यह जो शाका है यह है रावल शाका तो हमने जो पढ़ा वो क्या हम अभी तक पढ़ रहे थे गुहिलवंच इसके संस्तापक थे गुहा दित्तिया गुहिला दित्तिया बहां से लेकर के शेम सिंग तक जो जिन शाशकों ने शाशन किया उन्होंने अपने नाम के साथ में कोई पादीन लगई लेकिन गुहिलवंच में रावल चाखा की शुरुवात करने वाले थे खेम सिंग तो रावल चाखा मैं सबसे पहले शाशक की एक शेम सिंग है शेम सिंग के बाद मैं अगले शाशक बने सामन्द सिंग तो रावल शाका में सबसे पहले शाषक हैं शेम सिंग और उसके बाद फिर दूसरे शाषक हैं सामन सिंग सामन सिंग के समय ग्यारे सो बहतर में यहां पर चित्तोर गड़ पर एक आकर्मन हुआ वो था नाडॉल के चोहान शाषकों का नाडॉल पाली में इस्ते थे और नाडॉल में उस समय चोहान वंच का शाषक था चोहान वंच के शाषक थे इस समय कीर्थी पाल सामन सिंग के समय नाडॉल के चोहान शाषकों में और मेवार में इसमें सामराज विस्तार और सीमा को लेकर के आप उसमें जड़प शुरू हो गई और उसी जड़प में कीरती पाल ने चत्तोर गड़प पर आक्रमन कर दिया और कीरती पाल ने इसको जीत लिया यानि मेवार पर इसमे अधिकार हो गया नाडौल के चहान शाषक कीरती पाल का अब इसके बाद लेकिन दो तीन साल बाद ही सामन सिंग ने पुने चत्तोर को जीत लिया यानि नाडौल के चहान शाषकों का शाषनकाल मेवार में बहुत लंबा नहीं रहा सामन सिंग में पुने मेवाड में गोहिल वंच की स्थापना कर दी इसके बाद फिर रावल शाका में तीसरे शाशक हैं कुमार सिंग या इनका एक और नाम है काण सिंग कुमार सिंग या कर्ण सिंग के समय ऐसा हुआ था कि इस समय तक भारत में तुर्क सामराज जी की स्थापना हो चुकी थी यानि मुहम्मद गौरी ने तराइन के दूसरे युद्ध में पृत्विरा चोहान को राकर भारत में दिल्ली का जो भाग था या अजमेर का जो भाग था उस पर अपना दिकार कर लिया था एक बड़ी घटना यह होती है कि कुमार सिंग से पहले जो शाशक है सामन सिंग सामन सिंग की मृत्यूं 1192 में तराइन के दूसरे युद्ध में होई थी तो चित्वर करके किस शाशक ने तराइन के दूसरे युद्ध में भाग लिया वो थे सामन सिंग और उस तराइन के दूसरे युद्ध में सामन सिंग की वीरगती पराप्त हुई वो लड़ते हुए शहीद हुए और सामन सिंग की मृत्यों के बाद में फिर उनका बेटा कुमार सिंग या करण सिंग शाशक बना अब सामन सिंग ने उस उद्ध में भाग इसले लिया था क्योंकि सामन सिंग की एक पतनी प्रत्वी बाई जो थी वो अजमेर के चोहानों की राजकुमारी थी तो रिश्टारी की वज़ए से सामन सिंग ने तराइन की दूसरे उद्ध में प्रत्वी राज चोहान का सायोग किया था लेकिन वो इस उद्ध में लड़ते हुए मारे गया उसके बाद फिर अगला साशक बना कुमार सिंग तो कुमार सिंग का शाशनकाल शुरू होता है 1192 से तो 1192 में जब उनके पता की तराइन की दूसरे रुद्ध मृत्य हुई उसके बाद वो शाशक बने शाशक बने के बाद 1196 में जब गैसुद्दीन जो गोरी था मुहम्मद गोरी उसकी मृत्थी हो चुगी थी 1206 में जब गैसुद्दीन गोरी की मृत्थी हो गई उसके बाद में फिर भारत में उसका जो तरह दिकारी था जिसने दिल्ली और लाहूर को जीता वो था कुतबुद्दीन एबक तो चित्तोडगर पर इस समय पहली बार तुर्क आकर्मन हुआ चित्तोडगर पर पहली बार तुर्क आकर्मन कारी जिसने चित्तोड को जीतने कोशिश करी वो था कुत्बुद्दीन एबक कुत्बुद्दीन एबक के बारे में आपने सुना होगा कुतुबुदीन एबक ने 1260 लेकर के 1210 तक भारत पर शाशन किया और कुतुबुदीन एबक जो था वो गुलाम वंश का संस्तापक था तो यानि कुमार सिंग के समय भारत में जो बड़ा राजनेतिक महत्वपूर्ण परिवर्ता नाया वो ये था कि भारत में इस समय तुर्क सामराज्य की शुरुआत हो चुकी थे और तुर्क सामराज्य का संस्तापक था कुतुबुदीन एबक कुतुबुदीन एबक ने बड़ी सेना के साथ में मेवार पर आक्रमन करने के लिए चड़ाई करी लेकिन कुमार सिंग उस समय शाय दो बीमार था या किसी वज़े से वो युद्ध में नी जा पाया इस समय इस आक्रमन के रोकने की जिम्मेदारी कुमार सिंग की मां के पास आई यानि इस आक्रमन में मेवार की सेनापती कुमार सिंग की मां थी जिसका नाम था कर्म देवी तो कुत्वदीन एबक के आकर्मन को रोगने के लिए कौन गया? कुमार सिंग की मा कर्म देवी और यहां पर एक भयंकर युद्ध हुआ जो आमेर के पास हुआ था इसलिए इस युद्ध को बोलता है आमेर का युद्ध यह आमेर का युद्ध मेवार की सेना और यह तुर्क आकर्मन कारी एबक के मद्द हुआ था जिसमें मेवार की ओर से सेनापती थी शाशा कुमार सिंग या कर्ण सिंग की मा कर्म देवी और यह हमारे लिए एक और गौरव की बात कि कर्म देवी ने एबक की इस सेना को भेंगर तरीके से हराया तो कर्म देवी जो आमेर के उद्व में मेवार की सेना की सेना पती थी उन्होंने इस उद्व में कुतुबुदीन एबक को हरा दिया इसके बाद फिर कभी भी कुतुबुदीन एबक ने चित्तर पर या मेवाड़ा पर आक्रमन करने के प्रयास नहीं किये फिर इस रावल शाका में अगले शासक हैं सामन सिंग समर सिंग तो रावल शाका के अगले शाशक बने फिर जैत्र सिंग कई जगह पर शाशक है जैत्र शाशक है जैत्र सिंग बारे सो तेरे से लेके पचास तक गया तो इस समय भारत में परिवर्तनी आ चुका है कि दिली में तुर्क शाशन की स्थापना हो चुकी है और तुर्क शाषन की शुरुआत में सबसे पहला जो वंच था दिली में वो था गुलाव मंच गुलाव मंच का संस्तापक था कुतबुदीन एबक लाहोर में घोडे से गिर कर मर गया था कुतिबूदीन एभक के बाद उसका जो उतरा देकारी था उसका नाम था इलतुतमिश इलतुतमिश एक बड़ा समराजवादी शाशक था जो कि अपना बहुत बड़ा समरजे स्थापट करना चाहता था और वो इस बात को जानता था कि अगर दिल्ली की सत्ता को सबसे बड़ी चनौती कहीं से मिलेगी तो वो होगी गुहिल बंशे कारण इसके बीचे ये कि एक औरत जो सेनापती थी कर्मदेवी जिनोंने कुतबुदीन एबग को पिछले उद्ध में हराय देया तो इसको लगता था इल्ट उत्मिश को कि यदी उसको अपनी सत्ता को स्थायत्व देना है तो उसके लिए सबसे जरूरी है कि वो इस जैतर सिंग या क्षेतर सिंग को पराजित करे इसी लिए इल्टुत्मिश ने फिर सेख सेना को गठित किया और सेना गठित करके वो चिट्टोड की तरफ आकर्मन करने के लिए बढ़ा तो इस समय गुलाम मंच का दूसरा शाषक जो था इल्टुत्मिश उसका आकर्मन हुआ तो गुलाम मंच के शाशक इल्टोत मिशने चित्तोरगड़ पर आकर्मन किया ये आकर्मन हुआ है 1222 से लेकर के 29 इसके बीच पे तो 1222 से लेकर 29 तक इल्टोत मिशने लगातार चित्तोरगड़ पर आकर्मन किया इन आक्रमनों में सबसे पहले एक तो उसने नागदा को नस्ट किया और दूसरा इसने आक्रमन किया राजदानी आहर पर तो पहला आक्रमन उसका नागदा पर हुआ था दूसरा आक्रमन उसका राजदानी आहर पर हुआ था नागदा पिछले वीडियो हमारी जो बात चीत हुई थी वो ये कि नागदा एक एक एतियासिक नगरी है जहां से चित्तवर के इस वंज की शुरुआत हुई मेवार के इस वंज की शुरुआत हुई बपारावल ने नागदा में एक एक लिंज की का मंदर नवाया था जिसको वो चित्तवर का वास्तविक शाशक मानते थे और दूसरा नागदा में सहिशर वाहू का मंदर नवाया था तो वो यहांपर टूटा इसी आक्रवण में राजदानी आहर पूरी तरह से नस्ट हो गई तो अब जैतर सिंग को मजबूरन चित्तोर गड़ जैतर सिंग को मेवार की अगली राजदानी बनानी पड़ी भयंद कर युद्ध हुआ और इस युद्ध का नाम बोला जाता है भूत अला का युद्ध भूत अला की युद्ध मेवार के साशक जैतर सिंग और इल्टुतमिश के मद्ध हुआ था इस युद्ध मेवार की सेना ने इल्टुतमिश को पराजित कर दिया यानि मेवार के ति जैत्र सिंग या जैत्र सिंग से पराजित हुआ तो यह अब लिखिए इसमें कि 1227 के भूताला के युद्ध में मेवार के साशक जैत्र सिंग की सेना ने दिल्ली के पुर्क शाशक इल्दुतमिश्खी सेना को पराजित किया फिर इसके बाद जैत्र सिंग के समय अगला एक और तुर्क आकर्मन हुआ और वो आकर्मन करने वाला था एक और गुलाम मंस का शाशक नासरुद्धीन मुहमद तो नासरुद्धीन महमुद की सेना ने बारे सो और तालीस में चित्त और पर फिर से आकर्मन किया तो गुलाम मंस के तीन शाशक सबसे पहला कुद्धीन अबक जिसका आकर्मन हुआ था उसके बाद फिर दूसरा इलतुद्मिश अभी जैतर सिंग के समय आकर्मन हुआ था और तीसरा जैतर सिंग के समय एक और आकर्मन हुआ गुलाम मंस के शाशक नासरुद्धीन महमुद गा नासरुद्धीन महमुद इस आकर्मन में स्वय में उपस्तित नहीं था बल्कि उसकी जगे पर उसका एक सेनापती आया था जिसका नाम था उलुक खान ये उलुक खान को ही हम भारती इतियास में बल्बन के नाम से जानते हैं यानि नासुरुदीन महमूद की मृत्यों के बाद में ये उलुक खान ही गयासुदीन बल्बन के नाम से दिल्ली का साशक बना था तो उलुक खान की इस सेना को भी जैतर सिंग ने पराजित किया तो भूताला के ये दुमें इल्कुत्मिश की सेना को और नासुरुदीन महमूद की सेना जो की उलुक खान के नित्रतुमाई थी बारा सौर्टालीस में इन दोनों सेना को जैतर सिंग ने पराजित किया अब यहाँ पर एक बड़ी उपलब्दी ये है कि दिल्ली के जो लगातार प्रतिरोध चत्रोड के सामने प्रस्तुत हो रहे थे उनको जैतर सिंग ने रोका यही कारण था कि एक राजस्तान के प्रमुग तियासकार है डॉक्टर गौरी शंकर हीरानन्द ओजा इन्होंने काये कि ये जो काल है जिसमें जैतर सिंग चत्रोड़ का साशक था इसको मद्यकालीन मेवाड का स्वणकाल का जाता है तो मद्यकालीन मेवाड का स्वणकाल कौन सा है जैतर सिंग का स्वणकाल कारण इसके बीचे ये कि जैतर सिंग ने दिल्ली से आने वाले लगातार प्रतिरोध को रोका और उन दोनों के दोनों आक्रमनों को उसने निस्तनाबूद किया उन दोनों साशकों को इसने हरा दिया तो यही कारण है कि यह मद्देकाली मेवार का स्वान गाल जैतर सिंग के बाद में अगले साशक बने हैं फिर तेद सिंग तो यहाँ पर इन शाष्रों के साथ में रावल के उपाद ही आएगी तो यह है रावल तेज सिंग तो जैतर सिंग के बाद अगले साषक बनाएं रावल तेज सिंग रावल तेज सिंग का सामय था 1250 से लेके 73 गत का इस काल में को बहुत बड़ी उपलब दिया नहीं है लेकिन एक बड़ी उपलब दिया है कि वो जो था गया सुद्दीन बल्बन जो कि दिल्ली के गुलाव मंच का शाशक था उसने रावल तेज सिंग के समय चत्तोगड़ पर आक्रमन किया लेकिन तेज सिंग ने इसको पराजित कर दिया यह आक्रमन बारेसो त्रेपन में हुआ था तो बारेसो त्रेपन में बल्बन ने चत्तोगड़ पर आक्रमन किया लेकिन रावल तेज सिंग ने उस आक्रमन को बिफल कर दिया तो एक उपलब्दी और, वो उपलब्दी है कि रावल तेज सिंग के समय इनकी मंत्री रानी थी जिनका नाम था जैतल देवी ये जैतल देवी तेज सिंग की रानी थी इन्होंने चितौड गड़ में के किले में एक मंदिर बनवाया है जिसका नाम है श्याम पाश्वनात का मंदिर तो रावल तेज सिंग की पत्निया जतले देवी इन्होंने चित्तोर गड़ के किले में एक मंदिर बनवा है श्याम पाश्वनात का मंदिर अब यहाँ पर यह नाम जो है श्याम इसका सिधा सर्थ ये कि ये मंदर जो है वो भगवान स्री कृष्ण का मंदर है भारत में राजस्तान का प्रथम चित्रित ग्रंथ यानि राजस्तान का पहला ऐसा ग्रंथ जो की चित्रों के माध्यम से उसमें कहानियों को समझाय गया था उस प्रथम चित्रित ग्रंथ का नाम है श्रावक प्रतीकरमण सूत्र चूर्नि ये राजस्तान का पहला चित्रित ग्रंथ है श्रावक प्रतीकरमण सूत्र चूर्नि ये जो ग्रंथ है इसको चित्रित किया गया था वर्ष 1267 बर तो 1267 में रावल तेश सिंग के समय राजस्तान के पहले ग्रंथ जिसका नाम था शरावक प्रतीकर्मण सूत्र चूनि इस ग्रंथ को चित्तोर की प्राचीन मेवार की प्राचीन राजस्तानी आहर में चित्रित किया गया था तो इस चित्रित ग्रंथ श्रावक प्रतीकर्मण सूत्र चूनि वर्ष बारेस और सरसड में चित्तवर की या मेवार की प्राचीन राजदानी आहर में रावल तेज सिंग के समय चित्रिद किया गया था फिर इसके बाद अगले साशक हैं समर सिंग समर सिंग के साशनकाल है 1273 से लेके 1301 तक समर सिंग के साशनकाल के समय ऐसा मनते हैं कि इनका गुजरात में कुछ ज़़ा आना जाना था और गुजरात में समय जैन धर्म बहुत तेजी से फैल रहा था तो जैन धर्म के प्रभाव में आगर के समर सिंग ने अपने पूरे के पूरे समराज्य में यानि मेवार में जीव हिंसा को प्रतिबंदित कर दिया था यानि मेवार का पहला शाषक जिसने जैन धर्म के प्रभाव से मेवार में जीव इंसा पर पूर्ट प्रतिबंद लगाया वो शाशक थे समर सिंग दूसरा समर सिंग के समय 1299 में गुजरात पर अलाउदिन खिलजी का आक्रबन हुआ अलाउदिन खिलजी दिली का साशक था दिली पर सबसे पहले जिस तुर्क वंच ने शाशन किया वो था गुलाउद वंच गुलाउद वंच के समापती के बाद दिली पर अगला साशक जो शाशन करता है या अधिकार करता है वो था जलाउद दिन खिलजी जलाल उद्दीन खिलजी की वंश का नाम था खिलजी वंश तो पहला गुलाव वंश दूसरा था दिल्ली पर खिलजी वंश खिलजी वंश का संस्तापक था जलाल उद्दीन खिलजी जलाउदीन खिलजी की मृत्यों के बाद अगला शाशक बना था अलाउदीन खिलजी अलाउदीन खिलजी की सेना 1299 में दिल्ली से चलती है गुजरात पर आकरवन करने के लिए तो ये सेना जब दिल्ली से चली तो वो चितोर से ओकर गुजरी तो जब चित्तोर से सेना गुजर रही थी तो समर सिंग ने उस सेना को वहाँ पर रोक लिया और उसने बोला कि या तो आप मुझे टेक्स दो या कर दो और अगर टेक्स नहीं दे सकते तो फिर आपको मेरी सेना से उद्द करना बढ़ेगा अब अलाउद्दीन खिल जी की सेना फिलाल समर सिंग से उलजने के मून में नहीं थी तो यही कारण था कि अलाउद्दीन खिल जी की सेना ने समर सिंग को टेक्स या कर देना ज़दा उचित समझा तो 1299 में अलाउद्दीन खिल जी की सेना को समर सिंग को टेक्स देना बढ़ा था तो 1299 में जब अलाओदिन खिल जी की सेना गुजरात पर आकरवन कर रही थी तो अलाओदिन खिल जी की सेना से समर सिंग ने करिया टेक्स वसूल किया यह हमारी बात समर सिंग के दो पुत्र थे पहले जो बड़े पुत्र है उनका नाम था रतन सिंग अब क्योंकि रतन सिंग बड़े पुत्र है तो वही उत्रादिकार के नियम के अनुसार समर सिंग के बाद अगले साशक बनने वाले हैं रतन सिंग और दूसरे पुत्र का नाम था कुम्ब करण कुम्ब करन समर सिंग के समय ही समर सिंग से आग्या लेकर के अपने राज्य की स्थाबना के लिए मेवार से निकल गए था और ये बढ़ते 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 ये पहुँचे है नेपाल तो समर सिंग चित्तोर गड़ से चल कर नेपाल तक गए और वहीं नेपाल में जाकर के इन्होंने अपने वंश की स्थापना की जिस वंश का नाम था राणा शाही वंश यानि नेपाल में शाषन करने वारा वंश कौन सा था राणा शाही वंश इस राणा शाही वंश के शाषक थे संस्तापक थे कुम्बगरण और कुमगरान कौन थे ये मेवार के शाषक समर सिंग के पुत्र थे इसके बाद फिर इस रावल शाखा में अन्तिम शाषक है रावल रतन सिंग इनका समय है तेरह सो एक से लेकर कि तेरह सो तीन तक रावल रतन सिंग के शाषनकाल की सबसे महतवपूर गटना जो इस समय राजस्तान की भी सबसे महतवपूर गटना थी और वो गटना थी तेरह सो तीन में चित्तोरगर पर या मेवार पर अलावदिन खिलजी का आकरमन तो इस समय 1303 में चित्तोरगड़ पर अलाओदीन खिलजी का आकरमन हुआ और उस आकरमन के समय चित्तोरगड़ के शाशक थे रावल रतन से अलाओदीन खिलजी का आकरमन चित्तोरगड़ पर क्यों हुआ उसके बेचे क्या कारण थे तो इतिहास के इन सारे शोधों के अनुसार इसके कुछ महत्पूर्ण कारण थे तो तेरे सो दो से लेकर के तीन तक अलाओ दीन खिलजी का आकर्मन हुआ अगर हम इन आकर्मनों के कारणों की चर्चा करें तो इन कारणों में सबसे पहला कारण जो था वो था चित्तोरगर की भौगलिक इस्थिति चित्तोरगर की भौगलिक इस्थिति ये थी कि क्योंकि 1299 में अलाओ दीन खिलजी गुजरात को जीच चुका था और गुजरात तक पहुचने के दो रास्ते थे पहला रास्ता जो है वो दिल्ली से मालवा होते हुए जाता है यानि MP होते हुँ जाता है वो रास्ता तो रहा सा लंबा है और दूसरा रास्ता है वो दिल्ली से सिधा मेवार होते हुए गुजराट तक पहुंसता था जो छोड़ा रास्ता था तो यही कारण था कि 1299 में जब गुजरात की और अलाउदिन खिल जी की सेना चल रही थी तो उसको मेवार को टेक्स देने के लिए मजबूर होना पड़ा था तो यहां भौगले की स्थिती एक बहुत बड़ा कारण थी यानि अगर अलाउदिन खिल जी गुजरात पर उस अपर अधिकार को स्थाई रखना चाता है तो उसको चित्वर को भी जीतना पड़ेगा तो भौगले की स्थिती में जो कारण था वो था गुजरात का रास्ता क्योंकि दिल्ली और गुजरात के बीच में चित्वर की भौगले किस्ते थी दूसरा कारण था समर सिंग द्वारा वसूल किया गया कर यहां ऐसा माना जाता है क्योंकि समर सिंग ने 1299 में अलाउदिन खिल जी से अपने छेतर से निकलने के बदले में कर लिया था अब यह कर लिया गया सुभाविक था वो गलत नहीं था लेकिन अलाउदिन खिल जी इसको अपना अपमान मानता था और उसको लगता था कि समर सिंग ने क्योंकि मेरे से कर वसूल किया है तो मैं इसका बदला एक समय जरूर चुका हूँगा तो यह भी एक इसमे करण हो सकता है तीसरा बड़ा कारण जो है वो यह गुज़रात ही है क्योंग गुज़रात तक सीथा पहूँचना है और गुज़रात में क्योंकि एक तो कपास का उत्पादन होता था यानि गुजरात इस समय भारत में कपास उत्पादन का सबसे बड़ा केंद्र था और कपास उत्पादन के साथ में ही वो सूती वस्तर निर्मान का भी केंद्र था और कपास और सूती के अलावा गुजरात भारत का एक सबसे बड़ा व्यापार केंद्र भी था यानि यदि उसको गुजरात तक अपना अधिकार जो है वो हमेशां के लिए रखना है तो उसको तरड़ पर अधिकार रखना मजबूरी है ये एक बात अब इन तीनों कारणों के अलावाए चौथा जो विशेश कारण माना जाता है वो विशेश कारण है पदमिनी ये पदमिनी जो है वो रावल रतन सिंग की पतनी थी ये बहुत सुन्दर थी इतियास मेंसा वरनन मिलता है कि ये अगर पानी भी पीती थी तो वो गले के अंदर दिखता था अगर गलती से कोई उनके नाखून भी लगाते तो खून निकल आता था ऐसा को सुनाए तो चित्तोर गड़ की जो राणी थी पदमिनी ये अलावदिन खिलजी उनको प्राप्ट करना चाता था उसकी लालसा रखता था तो इसी लिए पदमिनी को प्राप्ट करने के लिए अलावदिन खिलजी ने चत्तोर पर आकरमन किया तो चार विशे इस कारण है जिनकी वज़े से अलावदिन खिलजी का आकरमन हुआ अगर हम इस समय राजस्तान की बोगल एक स्थिति देखें तो राजस्तान का भाग यहां ये राजस्तान का पडोसी रियासत है गुजरात और ये दूसरी पडोसी रियासत है मालवा और यहां पर है दिल्ली तो यानि हम जो पढ़ रहा हैं वो यह है कि दिल्ली और मेवार का संगर्श दिल्ली और मेवार के संगर्श में मैत्वपूर्ट रोल यहां पर यह गुजरात का था अब दिल्ली से गुजराद का जो रास्ता है यहां बीच में मेवार है तो क्या दिल्ली के शाशक अलाउद्दिन खिलजी ने केवल मेवार पर आकरमन किया ऐसा नहीं है दिल्ली के शाशक अलाउद्दिन खिलजी ने मेवार के अलावा भी राजस्तान की अन्य रियासदों पर भी आकरमन किया जिन में सबसे पहला आकरमन जो है वो 1299 और फिर इसके बाद 1301 वो वह था रन्थमबौर पर रन्थमबौर के शाशक थे राव हमीर ये पहला आकरमन था इसके बाद फिर दूसरा आकरमन था 1303 चित्तोरगड़ पर चित्तोरगड़ के शाशक ये अभी हम जो पढ़ रहे हैं राव प्रतन सिंग और उसके बाद फिर तीसरा आकरमन हुआ 1304 में ये आकरमन हुआ था बूंदी पर बूंदी के शाशक थे नापूजी इसके बाद फिर चौथा आकरमन 1305 1308 और इसके बाद 1311 ये आकरमन हुआ था जालोर पर जालोर के शाशक थे कारनड़ देव चौहान तो अलाव दिन खिलजी ने राजस्तान की इन सभी रियासतों पर लगातार आकरमन किये 1299, 1301 में रर्थमब़ पर इसके बाद फिर 1303 में चित्तोरगड़ पर मैं इन सभी रियासतों की स्थिति आपको बता रहा हूँ जैसे ये वाला हिस्सा है रनथमब़ का यहां पर रियासत है बूंदी ये मेवार रियासत और इसके पड़ोस में रियासत थी जालोर यानि अलाव दिन खिलजी ने दिल्ली से चलकर गुजरात के रास्ते में जितनी भी रियासतें आ रही थी रनथमब़, बूंदी मेवार और जालोर इन सभी रियासतों पर आक्रमन किया तो यानि इसका अर्थि लगता है कि अलाव दिन खिलजी ने चित्तोर पर जो आक्रमन किया उसके पीछे सर्व प्रमो कारण जो है वो गुजरात तक पहुँचने का सीधा रास्ता है लेकिन राजस्तान के तियास में पदमिनी की कथावी महतोपूर है पदमिनी कौन थी, कां से आई क्या कारण था कि अलाओ दिन खिलजी ने उसके लिए आक्रमन किया अब मैं उस पूरी कहानी पर एक विश्तरे चर्चा आपसे करना चारूँ ये कहानी है राणी पदमिनी की पदमिनी का दूसरा नाम था पदमावती तो राणी पदमिनी या पदमावती राणी पदमिनी या पदमावती के पती का नाम था राव रतन सिंग जिनके बारे में अभी हम पढ़ रहे हैं ये राव रतन सिंग चित्तोर गड़ के साशक थे और राणी पदमिनी के पिता का नाम था गंधर गुसेन ये गंदर्वसेन सिंगल द्वीब के राजा थे ये बाश आद आप जानते होंगे सिंगल द्वीब शिलंका को ही बूला जाता है यानि गंदर्वसेन जो रानी पदमिनी के पिता थे वो सिंगल द्वीब या शिलंका के राजा थे इनकी माता का नाम था चंपावती तो रानी पद्मिनी या राजकुमारी पद्मिनी सिंगल द्वीप्या श्रिडंगा के राजा गंदर्व सेन और चंपावती के संतान थी बच्छे ने बहुत सुंदर थी तो इनके पास एक तोता था उस तोते का नाम आता है हीरामन और ऐसा बोला जाता है कि वो जो हीरामन तोता था वो बोलने वाला तोता था यानि ऐसा तोता जो मानव की बात को समझता है और मानव से हर प्रकार से बाचित भी कर सकता है अब ये जो सारी कहानी जो पदमिनी की हमें मिलती है वो सारी कहानी एक पुस्तक में मिलती है जिस पुस्तक का नाम है पदमावत ये पदमावत नाम की जो पुस्तक है ये पदमावत नाम की पुस्तक लिखी गई है अवधी भाशा में जिसके लेखक है मलिक मुहम्मद जैसी मलिक मुहम्मद जैसी ने अवधी भाशा में 1540 इसवी में इस पुस्तक को लिखा था अब ये जो पुस्तक है पदमावत इसमें पदमिनी की पूरी कहाने लिखी गई है अब साथियों यहां पर जो कन्फ्यूजन है वो यह है कि 1303 में जा अलाओदिन खिलजी काकरमन हुआ और 1540 में जब ये गरंत लिखा गया तो 1303 में अलाओदिन खिलजी काकरमन और 1540 में पंदमावत की प्रचना इन वर्षों के बीच में कोई भी गरंत ऐसा नहीं है जो कि पदमिनी की कहानी का वर्णन करता हूँ यानि किसी भी गरंत में पदमिनी की इस कहानी का वर्णन नहीं है तो अब ये कहानी सच्ची है या नहीं इस बात पर एक संदे है लेकिन हम संदे करने की जगए पर यहां पर किवल ये जो पुस्तक में लिखा गया है मैं उस पर चर्चा कर रहा हूँ तो मलिक मौन जैसी ने अपनी पुस्तक जो अवदी वाशा में लिखी थी 1540 में पदमावत उसमें रानी पदमिनी की इस पूरी कहानी का वर्णन किया है उनके पती का नाम रावरतन सिंग था पिता का नाम गंदर उसेन था जो शिलंगा के राजा थे माता का नाम चंपावती था और एक तोता था बोलने वाले जिसका नाम हीरामन था अब ये सब कुछ बड़ी अजीवनन का चल रहा था तो वो जो हीरामन नाम का तोता था वो किसी दिन उनके पिंजरे से निकल गया और वो उड़ते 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 तक्षण भारक को पार करते हुए गागरौन पहुचा गागरौन शायद आपने नाम सुना होगा ये गागरौन जहलावार में किला है तजस्तान का बड़ा जल्दूर्ग माना जाता है जो नदियों के संगम परिस्तित है आगे पढ़ेंगे हम इसके बारे में तो हीरामन तोता उड़ते उड़ते गागरौन तक पहुच गया गागरौन में इसको मिला एक व्याद ये जो होता है व्याद ये पक्षियों को मारने वाला एक व्यक्ति है जिसका कारे पक्षियों को मारना और फिनको बेचना है तो ये व्याद की हाथ में तोता लग गया तो व्याद ने सोचा कि मैं इस तोते को या तो मारूं और पकड़े खा जाओं लेकिन इस तोते का जो गुण है वो अलग है और वो क्या है कि बोलने वाला तोता है तो उसने सोचा कि मैं इस तोते को बेच चुका लेकिन अब उसको खरिदार चाहिए था खरिदार आथ को राजे हो सकता है तो वो गागरौन से गूमते गूमते चित्तोर तक पहुँच गया और चित्तोर के शाशक रतन सिंग को उसने वो तोता बेच दिया तो हीरामन तोता जो है वो पहुँच गया चित्तोर के शाशक रावर रतन सिंग के पास रतन सिंग के पास जब ये तोता पहुचा तो इस तोते ने पदमिनी की सुंदरता के बारे में रतन सिंग को बताए कि बहुत सुंदर लड़की है वो तो रतन स है वो गंधर्व सेन का जो बगीचा था उसमें जाकर के डेरा डालके बैठ गए अब उनका जो शरीर का structure था जो चेहरे पर चमक थी जो तेज थी जो आबा थी उसको देखकर गंधर्व सेन ने उनको बुलाया रतन सिंग को और बुला करके सारी बात जाने के इच्छा परकट की तो इन्होंने बुला कि मैं साधू नहीं हूँ यह बात सच है लेकिन मैं एक राजा हूँ चतोरगर कर आजाऊं मेवाड कर आजाऊं और मेरी जो इच्छा है वो आपकी पुतरी पदमिनी से शाधी करने की है यानि मैं यहाँ पर इत्ति दूर चल कर आपकी पुतरी पदमिनी से विवा करने के इच्छा से आया हूँ अब गंदर्व सेनों को दिक्कत नहीं थी बड़ा रज्य था, नाम था, गौरव भी था तो यही सोच करके गंदर्व सेन ने पदमिनी की शादी रतन सिंग के साथ में कर दी इन दोनां का विवा हो गया तो रतन सिंग और पदमिनी दोनां की शादी होगी शादी के बाद में पजमनी चित्तोरगड आ गई चित्तोरगड में राव रतन सिंग के पास में एक तांत्रिक था जिस तांत्रिक का नाम आता है रागव चेतन रागव चेतन नामक तांत्रिक की किसी बात को लेकर रतन सिंग के साथ में को जगड़ा हो गया अब रागव चेतन चाहता था कि वो रतन सिंग का गुस्सा जो है जो उसने जगड़े से निकाला है वो पूरी प्रजा को भुगतना बढ़े तो रागव चेतन वाँ से चलता है चलके अलावदिन खिलजी के पास पहुंसता है अलावदिन खिलजी उसके सामने बहुत बड़ी डिंगें आरता है शेकी मारता है कि मैंने सारी दुनिया को जुखा दिया सब मेरे से आड़ चुके हैं इस समय मैं पूरी दुनिया का स्वामी हूँ तो रागव चितन उसको वाँ भड़काता है कि तेरे पास कुछ भी नहीं दुनिया में सबसे सुन्दर इस तरी है पदमिनी वो तेरे पास नहीं है उत्तर भारत का सबसे बड़ा सामना जय चितन वो भी तेरे पास नहीं है तो सबसे पहले वो तू ये जो दोनों चीज़े हैं यानि पदमिनी और चितन गड़ इन दोनों को हासिल कर अलाव दिन खिल जी इस बात से बढ़क गया और उसने तेरे सो दो में चितन गड़ पर चड़ाई कर दी तो तेरे सो दो में अलाव दिन खिल जी अपनी सेना लेके चितन गड़ तक पहुँच गया उसने चितन के किले को चारों तरफ से घिर लिया अब इनकी जो स्ट्रेटजी हुआ करती थी वो यह कि जैसे यह चितन गड़ का किला है यह हम आगे पढ़ेंगे कि चितन गड़ का किला एक पठार पर इस्तित है जिस पठार का नाम है मैसा का पठार तो जैसे ही इस तरह का पठार है और इस पर इस चितन गड़ का किला है राशन पानी कम है, कभी ने कभी वो खतम होना है, तो लगबग 6-7 महिने तक अलाउदिन खिल जी की सेना चित्तोर गड़के के लिए को घेर के बैठी रही, लेकिन फिर भी वो चित्तोर को नहीं जीत पाई, अब चित्तोर गड़के प्रमुग विक्ती, शाशन, जो राजप लक्षमन सिंग, ये लक्षमन सिंग सिसुधा का सामंद था, साथियो अभी हमने बढ़ा कि सिसुधा गाउं के जो रहने वाले थे, वो वास्ता में गुहिल वंज की थे, गुहिल वंज की एक शाखा सिसुधा गाउं में स्थापित हुई थी, जो अपने नाम के साथ में सि सुधिया लगाते थे लेकिन थे ये वोई तो सुधा गाओं की लक्षमन सिंग ने लगातार अलाउदिन खिल जी की सेना पर आक्रमन किये इन आक्रमनों में अलाउदिन खिल जी की सेना को नुकसान हुआ लेकिन साथ में लक्षमन सिंग भी लड़ते हुए शहीद हुआ तो ये लगातार प्रितरोज चलता रहा जब अलावदिन खिल जी इन सारे प्रितरोज से और संगर शे ठक गया तो ठक करके उसने राव रतन सिंग के पास एक संदेश भुजवाया कि ठीक है मुझे पद्विनी नीची है लेकिन कम से कम दिखा तो दो इतने दिन से परिशान गु वो है मतलब पद्विनी का महल है पद्विनी के महल के सामने एक तालाव है उस तालाव के पास में छोटी सी कोट्री सी है उस कोट्री में कुछ इस तरह से यहों शीशे लगा गया और इन शीशों में पद्विनी को कहीं खड़ा किया गया और मैं उसने जो पद्विनी के ज अब हमारे हाँ एक भारतिय परंपरा है, एक संस्कार है, कोई भी अतिती अगर हमारे घर आता है, तो हम उसको दर्वाजे तक छोड़ने के लिए जाता है। चित्वाडगर से अलावदिन खिल जी रावरतन सिंग को बंदी बना कर दिल्ली के लिए ले गया। अब बड़ा संकट चित्वाडगर में पस्तित हो गया, कि अब क्या करें? क्योंकि रावरतन सिंग जो शाशक हैं, वो बंदी बना जा चुके हैं, और वो दिल्ली अब इस समय संकट की सिस्तिती में, जब कोई रास्ता नहीं मिला, तो रास्ता सुझाया, रानी पदमीनी के एक चाचाने, जिनका नाम था गोरा, और गोरा का बेटा, जो पदमीनी का चचेरवाई था, जिसका नाम था बादल, उसने, तो उसमें ये था कि रानी पदमीनी अलाओ दिन खिलजी के पास एक संदेश बेजा, उस संदेश में उसने कहा कि मैं आपकी रानी बनने को त्यार हूँ, लेकिन मेरे एक शर्त होगी, वो शर्त ये कि मैं इतने सालों तक रतन सिंग के साथ मैं पदमीनी के रूप में और रहना चाती हूँ, अब अलाओ दिन ख जिस्त बात के लिए तियार हो गया, इसके बाद पदमीनी नहीं गई, अलाओ दिन खिलजी के पास, लेकिन पदमीनी के रूप में बादल गया था, अब क्योंकि रानी है, अकीले तो जाएगी निए, इसके साथ में सोले सो दासी और जाने वाली थी, यानि रानी के साथ मे सोले सो दासी और जाती, लेकिन दासीों की जगे पर सैनिक गए, अब जैसे ये जो सैनिक हैं, ये सारे के सारे पालकियों में जाएंगे, पालकी इस तरह से है, अब इसको ले जाने वाले जो लोग होते हैं, उनको बोलते हैं कहार, और एक पालकियों में चार कहार होते हैं, अब इस पालकी के अंदर दासी बैटी होगी यह रानी बैटी होगी और चार कहार जो होंगे वो इसको लेकर कर जाएंगे लेकिन वास्ता मैं यहां कोई दासी नहीं थी और यहां पर कोई कहार नहीं था हुआ है इसमें ये कि जहां पदमिनी को बैठना चाहिए था वहां पर बैठा हुआ था बादल और जहां पर दासियों को बैठना चाहिए था वहां बैठे हुआ था सैनिक और ये जो चार कहार थे ये भी कहार नहीं थे ये भी सारे सैनिक थे इन सारे सैनिकों के और युद्धाओं के जो अस्तर थे वो स्पाल की के अंदर छुपे उर रखे थे तो अब क्योंकि रानी पदमिनी आई दासी आई तो ये सोच करें अलाउद्दिन खिल जी के महल में वो परवेश कर गया और इन लोगों ने अलाउद्दिन खिल जी के गरफ्त से राव रतंचिंग को चड़ा लिया और राव रतंचिंग को चित्तोड के लिए रवाना कर दिया राव रतंचिंग चित्तोड के लिए चले गए अलाउद्दिन खिल जी को जब इस बात का पता चला कि मेरे साथ धोका हुआ है पदमिनी नहीं आई उसके साथ में सैनिक आए तो अलाउद्दिन खिल जी ने क्या किया कि अपनी सेना उसके बीचे लगा दी तो वहीं पर बादल और गोरा गोरा ने उस अलाउद्दिन खिल जी की सेना को रोगने कारे किया बादल जो पदमीन उरूप में गया था वो भी लड़ते हुए शहीद हुआ तो गोरा और बादल दौनों इस लड़ाई में शहीद हुए इसके बाद अलाउद बिन खिल जी ने फिर से चतौड पर आक्रमन किया इस आक्रमन में राव रतन सिंग को जब यह लगा कि वो अब शायद नहीं जीत पाएंगे तो यहाँ पर चित्तौड गड़ में जो परमपरा थी जिसकी शुरुआद यहाँ पर हुई थी वो था शाका तो यहाँ पर चित्तौड गड़ में पहली बार शाका हुआ यह शब्द जो शाका है यह तरह से बलिदान का प्रतीक है शाका के दो रूप होते थे सबसे पहला रूप है जोहर और दूसरा रूप है केसरिया यानि शाका में एक तो होगा जोहर और दूसरा होगा केसरिया अब यह शाका क्या है मित्रों कि जब शाषक को ये लगा कि वो कितने भी प्यास करे, लेकिन वो किसी भी इस्तिदी में इन को नहीं जीत पाएगा, यानि उसके पास ना तो दने साधन है, ना संशाधन है, कि वो सामने वाली सेनां से मेकाबलाग कर सके, तो वो कार्थ की शाशक युद्ध करने के लिए जा रहा है लेकिन वो ये चाहता है कि उसके पीछे से क्योंकि अगर युद्ध में शहीद हुए सारे मारे गए ये हार गए तो उसके बाद जो आकरमन करने वाला शाशक है वो अपनी खुनस मिटाने के लिए उस किले पर आकरमन तो उन सबसे बचने के लिए था जोहर, यानि उस किले में रहने वाली जितनी भी औरते होंगी, वो समी सभी सामुईक रूप से आत्मत्या करेंगे, अभी आत्मत्या सामुईक चिता में भी हो सकती थी, या किसी पानी में कुदगी हो सकती थी, जैसे राजस्तान का पहला जो जोहर था वो 1301 में रंथम बहर में हुआ था और वो जोहर राव हमीर की रानी रंग देवी ने किया था तो जोहर जो था वो उसमें रंथम बहर के किले में तालाब के अंदर वाज़स का नाम है पदमशाही तालाब तो वो जल जोहर था लेकिन यहाँ पर पद्मिनी ने जोहर किया वो अगनी जोहर था यानि उन्हाँ अगनी में कुदगर के आत्मत्या कई तो यहाँ जोहर का नित्रत्व करेगी हमेशा रानी तो यह नित्रत्व किसने किया पद्मिनी ने यानि अंतिम युद्ध से पहले उस किले में रहने वाली सभी औरतों ने एक सामुईग चिता बनाई और वो एके करके सभी उस चिता में कूद गई और उसके बाद आएगा केसरिया केसरिया का नित्रत्व करेगा हमेशा शाशक यानि ये करेंगे राव रतन सिंग तो यहाँ पर 1303 में चिताओड गड़ का पहला शाका हुआ पहला शाका में जहर करने वाली थी पद्मिनी और केसरिया करने वाले थे राव रतन सिंग तो इस प्रकार से ये अंतिम युद्ध जो हुआ इसमें पूरी तरह से चिताओड पराजित हुआ अलाओदिन खिल जी ने चिताओड को जीत लिया और जीतने के बाद में उसने वो जो किला था वो अपने पुत्र खिजर खा को सौम दिया तो यहाँ पर 1303 में अलाओदिन खिल जी का चिताओड पर अधिकार हुआ यह जो अधिकार हुआ इसने ये किला सौम दिया अपने पुत्र खिजर खांगो यहाँ चिताओड किले खिल जार बनाए गया अलाओदिन खिल जी के पुत्र खिजर खांगो और खिजर खांगो के नाम पर ही इस किले का नाम बदल के रखा गया खिजर अबाद यानि अलावदिन खिल जी ने चित्तोर का नाम बदल के रख दिया खिजराबाद अलावदिन खिल जी ने यहीं पर चित्तोर के किले के पास में ये गंभीरी नदी है यहाँ पर इसने गंभीरी नदी पर पुल बन वाया था तो चित्तोर के किले का नाम बदर के रखा खिजरबाद और अलाउदिन खिलजी ने यहाँ पर गंबेरी नदीव पर एक पुल का निर्माण भी करवाया था अलाउदिन खिलजी का शाशनकाल जो है वो 1296 से लेके 1360 तक है तो अलाउदिन खिलजी जब तक रहा तब तक तो ये चित्तोर का किला पूरी तरह से खिलजीयों के अधिकार में था लेकिन खिजरखा जो है वो अलाउदिन खिलजी के बाद शाशक नहीं बना था तो इसी लिए खिजर खाने चित्तौर को छोड़ने से पहले ये किला ये सौंप दिया मालदेव सोनगरा को आगे जब हम जालौर का इतियास पढ़ेंगे तो जालौर के 305, 308, 311 में जो आक्रमन हुए थे उन आक्रमनों के समय जालौर के साशक्ते कानर देव कानर देव तो युद्ध में वीरगती को प्राप्त हुए थे लेकिन कानर देव का छोटा भाई था मालदेव सोनगरा अब राजस्तान के त्यास में दो मालदेव हैं जो प्रिसिद्धू हैं एक तो ये मालदेव है जो कि जालोर के शाषक काहनदेव सोंगारा का छोटा भाई था और दूसरा एक और मालदेव राठोड है जो कि जोदबुर का शाषक था तो इन दोनों को अलग करने के लिए राजस्तान के त्यास में इस मालदेव को बोला जाता है मूचाला मालदेव कारण इसकी बड़ी-बड़ी मूचें थी तो खिजर खाँ अलाओ दिन खिलजी ने तोड़ा के लिया खिजर खाँ को और खिजर खाँ ने दे दिया मालदेव सोनगरा को यानि अब ये किला किसके पास पहुँच गया मालदेव सोनगरा के पास और मालदेव सोनगरा की मृत्यू के बाद ये किला उसके बेटे के पास यहां तक पहुँच गया तो अब माल्देव सोनगरा से चितवड के किले को फिर दुबारा हासिल किया था हमीर ने तो यहां जो हमने बड़ा चितवड़ की रावल शाका के बारे में तो शेंशिंग से लेकर के और रावल रदर्भान सिंग तक ये चितवड की रावल शाका ती अब इस समय तेरह सो टीन में जब चित्तोड पर आउद्दिन खिल जी काक्रमर हुआ और वहां से लेकि तेरह सो चब्वीस तक यह चित्तोड का किला खिजर खाँ और मालदेवी का अधिकार में रहा यानि मेवार के लोगों का इस पर अधिकार नहीं था तेरह सो टीन से चब्वीस तक यह तरह से गुलामी का काल था और इस गुलामी के काल को फ्री करवाने वाले या मेवार को आजादी दिलाने वाले थे हमीर ससुदिया इनके बारे महम पढ़ेंगे अगले वीडियो में तो यह चित्तोर की रावल साका का अंत होता है और अगले वीडियो में पढ़ेंगे चित्तोरगड की ससुदिया शाका का जिसके शुरुआत राव और हमीर ससुदिया से होती है थैंक्यू, मिलते हैं फर नेक्स्ट वीडियो